ये दो तस्वीर हैं हम आपको दिखा रहे हैं पहली जब वो दफ्तर पहुझे थे और ये प्रेस कांफरेंस के वेन्यू पर पहुच कर उन्होंने अब मौजूद हैं जैराम रमेश उनके साथ मौजूद हैं और इंतजार राहूल गांधी क्या कहते हैं किसी वेनू गुपाल मौजूद हैं आप साथ में देख रहे हैं अशोग गैलोट भूपेश बगेल कॉंग्रस के तमाम मुख्यमंत्री अभिशेक मनु सिंग्वी को भी आप देख रहे हैं कल भी अभिशेक मनु सिंग्वी मीडिया के सामने आयता है और अपनी बात उन्होंने रखीती सुनते है हमारे साथ राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोग गैलोट जी, चत्तिसगर के मुख्यमंत्री गुपेश बगेल जी, हलो डॉक्टर अभिशेक सिंग्वी और हमारे संगटन के महामंत्री केसी विने गुपाल जी पुजूद है मैं राहुल जी से गुजारिश करूँगा, वो पहले आपको संबोजित करेंगे, बाद में आपका सवाल जवाब लेंगे, राहुल जी नमस्कार, मैंने आप सब से काफी बार बोला है कि हिंदुस्तान में लोक तंत्र पर आक्रमन हो रहा है और इसका हमको हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं सवाल मैंने एक ही पूछा था फाउंडेशन पर जाता हूँ अदानी जी की शेल कंपनीज हैं अदानी जी की शेल कंपनीज हैं उसमें बीस हजार करोड रुपिया किसी ने इन्वेस्ट किया अदानी जी का पैसा नहीं है अदानी जी का इंफ्रस्ट्रक्चर विजनिस है पैसा किसी और का है सवाल ये है ये जो बीस हजार करोड रुपिय हैं ये किसके हैं ये सवाल मैंने पूछा मैंने पार्लिमंट हाउस में प्रूफ देके जो मीडिया रिपॉर्ट से मैंने निकाला अदानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बाने में डीटेल में बुला रिष्टा नया नहीं है रिष्टा पुराना है जब नरेंदर मोदी जी गुजरात के सीम बने थे तब से रिष्टा है और उसके बहुत सारे पब्लिक प्रूफ्स है हवाई जहाद में मैंने फोटो दिखाई नरेंद मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे अपने दोस्त अपने मित्र के साथ पार्लिमंट में मैंने दिखाई ये सवाल मैंने पूछा फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी पॉइंट बाइपॉइंट कि मैंने कहा कि एरपोर्ट अदानी जी को रूल बदल के दिये गए है ये लीजिए रूल की कॉपी जिसको बदला गया है चिट्थी लिखी कोई फरक नहीं पड़ा फिर मेरे बारे में मंत्रियों ने पार्लमेंट में जूट बोला बोला कि मैंने विदेशी ताकतों से मदद मांगी मैंने ऐसी कोई बात नहीं किये मैंने कहा स्पीकर से मैंने जाके कहा स्पीकर सर Parliament का नियम है कि अगर किसी member पर कोई accusation लगाता है तो उस member को जवाब देने का हक होता है मैंने एक चिट्थी लिखी उस चिट्थी का जवाब नहीं आया दूसरी चिट्थी लिखी उस चिट्थी का जवाब नहीं आया फिर मैं speaker के चेंबर में गया, मैंने स्पीकर सर से कहा, स्पीकर सर ये कानून है, ये रूल है, इन्होंने जूटा अरोप लगाया है, मुझे आप बोलने क्यों नहीं दे रहे हैं, स्पीकर सर मुस्कुराते हैं, कहते हैं, मैं नहीं कर सकता, और फिर उसके बाद आपने सब ने देखा क्या हुआ सवाल पूछना मैं बंद नहीं करूँगा नरेंदर मोदी जी का अधानी के साथ क्या रिष्टा है और बीस हजार करोर रुपए किस के हैं मैं पूछता जाँगा मुझे कोई डर नहीं लगता इन लोगों से और अगर यह सोचें कि मुझे डिस्क्वालिफाय करके धमका के जेल में डालके मुझे बंद कर सकते नहीं मेरी वो हिस्ट्री नहीं है मैं हिंदुस्तान के लोगतंत्र के लिए लड़ रहा हूँ और मैं हिंदुस्तान के लोगतंत्र के लिए लड़ता रहूँगा किसी चीज से नहीं डड़ता हूँ यह सच चाहिए क्या मजबूरी है मेरी बताइए मैं अभी आपको बताती हूँ मैं अभी आपको बताती हूँ होए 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 नमकीन के चटकारे लेते हुए टकटकी मार के डिबेट शू को पॉज रिपीट करकर के देख रहे हैं जोगिंदर जी इनकी तरह आप भी देखें अपनी फेवरेट डिबेट्स को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे